बंगला देस में संबिधान भी है, संसत भी है, सेना भी है, मिसाइल भी है, तोप भी है, बारूद भी है, गन भी है इसके बावजूद पिता के सामने बेटी का बलादकार हो रहा है पती के सामने पत्नी का बलादकार हो रहा है बच्चे के सामने मा का बलादकार हो रहा है और चुलिए बंगला देश तो छोड़िए इतना सब कुछ हो रहा है इसके बावजूद हमारे देश में नेता भीनेता, लेखग, बुद्धिजीवी, पत्रकार, कलमकार, जो छोटी-छोटी बात पर ट्वीट करते हैं, छोटी-छोटी बात पर वीडियो बनाते हैं, वो भी मौन बैठे हुए. और ये जो पिता के सामने बेटी का बलादकार हो रहा है, या पत्थी के सामने पत्थी का बलादकार हो रहा है ये जाती देखके नहीं हो रहा है ये देखके नहीं हो रहा है कि इब्राहमर है कि छत्री है कि वैश्ची है कि दलित है धर्म देखके वे नहीं हो रहा है बलादकार ते समय बलादकारी ये नहीं देख रहा है ये हिंदू ह क्लिए रहे लेकिन जांट हो रहा है अंडर न कोो है कि फॉर्नчес हहा है कि नहीं बाई बंगला देश है इसके बावदáticas ने Radiant हमारी खबर पाली का विनेस फोगाट के मेडल की चिंता कर रही है शरम नहीं आती इतना सब होने के बाउजूद अगर आप शांत हैं तो इसका मतलब आपका मांसी खतना हो चुका है इतना जो कुछ बंगला देश में हो रहा है इसके बाउजूद अगर आपकी आत्मा जगजोर नहीं रही है तो आप इसका मतलब दल गुलाम हो चुके हैं पॉलिटिकल पार्टी ने आपके मांसी खतना कर दिया है आपको पूरी तरीके से मांसी गुलाम मना लिया है जो कुछ बंगला देश में हो रहा है अगर आप उसके बाउजूद भी चुप है तो वास्तों में आप नेता कहनाले के लायक नहीं है आप अभी नेता कहलाने के लायक नहीं है आप अपने आपको समाज का प्रतेश्टी आत्मी मत मारिए और एक बात याद रखिएगा यह जो बंगला देश में हो रहा है यह पहली बार नहीं हो रहा है यह जो बंगला देश में हुआ है यही पहले अफगानिस्तान में हुआ था अफगानिस्तान भी भारत का हिस्सा था यह जो बंगला देश में हो रहा है यही पाकिस्तान में हुआ था हुमायों के समय में भी हुआ था तुगलक के समय में भी हुआ था गोरी के समय में भी हुआ था गजनी के समय में भी हुआ था अगबर के में भी समय हुआ था आज जो बंगला देश में हो रहा है न यह आज ही कोई पहली घटना नहीं है यह जो बंगला देश में हो रहा है यह सीरिया में भी हुआ है यमन में भी हुआ है यजीदियों के साथ भी हुआ है और भी कई देशों में हो चुका है इसके बावजूत समस्या के मूलकांड की चर्चा नहीं हो रही इस समस्या के अस्थाई समाधान की चर्चा नहीं हो रही नरसंगार होता जा रहा है इसके बावजूत दुकाने लूटी जा रही है सोरूम लोटी जा रहे है खेतों पे कबजा किया जा रहा है घरों पे कब्जा किया जा रहा है बड़े-बड़े हवेली वाले बेघर बन चुके है जो बेचारे आराम से अपने घर में रह रहे थे आजो सड़क पे आ चुके है और इसके बावजोद उनकी बहन बेटिया सुरक्षित नहीं है कभी सोचा अपने कि वो पतनी अपने पती से आँख कैसे मिलाएगी जिसके सामने उसका बलातकार हो चुका है कभी आपने उस पिता की मजबूरी सोचा जिसके सामने उसकी बेटी का बलातकार हो रहा है और पिता सहाय है कभी आपने सोचा उस बच्चे से अपनी मा कैसे आख मिलाएगी जिसके सामने उसका बलातकार हुआ है सामोहिक बलातकार हुआ है अरे कुस्तो शरम कर लो कुस्तो अपनी आत्मा को जगा लो पाल्टियों की गुलामी कब तक करोगे नेताओं की गुलामी कब तक करोगे और अगर तुम सोच रहे हो कि जो बंगला देश में हुआ है ये भारत में नहीं होगा तुम्हारी बहुत बड़ी भूल है जो बंगला देश में हुआ है वो कस्मीर में हो चुका है जो बंगला देश में हुआ है वो भारत में भी होगा अगर अभी भी तुम दल गुलामी नहीं करोगे अभी अगर तुम्हारा मांसिक खत्ना भी जारी रहा न तो जो बंगलादेश में हुआ है वो यहां होगा मैं हाँ जोड के निवेदन कर दा हूँ चोड दल गुलामी चोड दो पार्टीयों की गुलामी कढ़ोर कानून की मांग करो ये जो मुगलिया's स्कूल चलना है भारत में पाँ हैं जिसे में नफरत सिखाई जा रही उनको खतम करवाने भारत में समान शिच्छा लागू करने की मांग करो कम स्क्म 10 वी तक 1 nation 1 education board हो, 1 nation 1 slave us हो, 1 nation 1 curriculum हो, छोड़ दो political partyों की गुलाबी, यहाँ पे भारत में समान नागरिक संगिता लागू करने की मांग करो, समान धर्मस्तल संगिता लागू करने की मांग करो, समान जनसंख्या संगिता लागू करने की मांग करो, घुस पैट के खिला नहीं काला नहीं जा रहा है किसी एक राजी से घुस पक्षोल्सक्मान की गुलामी और जिन नेताओं के भरो से बैठे हुए हो जिनр से बैठे हुए हो यह कुछ नहीं तुह में बचाने नहीं आएंगे बंग्ला देशम में हत्या बलादकार हो रहा है कोई पॉलिटिकल पार्टी उनको बचाने आ रही है क्या जो वहां हिंदू जैन बहुत दसिक एक करोड से ज़्यादा आज की डेट में सड़क पे आ गए है वो भी ओट देते थे वो भी पॉलिटिकल पार्टी हों के सरस्ते बंगलादेश का कोई धरमग बंगलादेश का कोई नेता अभिनेता दूसरों को बचा पा रहा है क्या वहां तो अभिनेताओं का घर जलाए जा रहा है वहां तो गायकों का घर जलाए जा रहा है अभी जलाए गया ना बंगलादेश में अगर तुम किसी नेता के भरोसे बैठे हो किसी अभिनेता के भर समाधान क्या है इस समस्या का स्थाई समाधान है भारत में one nation one education board one nation one syllabus one nation one curriculum दूसरा कोई समाधान नहीं है जब तक ये पाक ना पाक की सोच खतम नहीं होगी तब तक अराजकता खतम नहीं होगी तब तक हिंसा बलातकार नहीं रोकेगा अब पाक ना पाक की सोच बच्पन से आ टब तक पाख नाकी सोच नहीं बंदोगी पाख नाकी सोच के लिए समान सिख्छा के समान नाग्रिसंगिता भी लागू करना पड़ेगा घुस पैठीयों को भगाने के लिए घुस पैठीयों और उनके अगर हम चाहते हो भारत को बचाना तो भ्रस्टा चार के खिलाफ कठोर कानून बनाना पड़ेगा क्योंकि भारत में जितनी आराजकता है यह सब काले धन के जरीए हो रही है इसकी सब की फंडिंग हावाला के जरीए हो रही है तो विदेशी चंदानी अंतरन कानून बनाना पड़ेगा हमारी यंग जनेशन को जो नसे में डुबोया जा रहा है बर्बात किया जा रहा है उसके लिए नसे के खिलाफ कठोर कानून बनाना पड़ेगा और खुद भी सोच लो कि जितनी अराजकता बंगला देश में है इतनी अराजकता दुबई में क्यों नहीं है इतनी अराजकता कुवेत में क्यों नहीं है इतनी अराजकता अरब में क्यों नहीं है कभी आपने सुरां कि आरब में हिंदु जैन बहुत से घर जलाए गया नहीं जलाए गया क्यों कानून इतना कठोर है सठे साथ्यम समाचरेद भैबिन होई नपरीद भारत को बचाना है तो भारत में जस्टिस विदिनियर लागू करना पड़ेगा कठोर कानून बनाना पड़ेगा और जस्टिस विदिने लागू करना पड़ेगा भारत में बचाना है तो यह जाती का जहर घोलने वाले नेता है भाशा का जहर घोलने वाले नेता है इनको तिहार में डालना पड़ेगा जेल में डालना पड़ेगा और वो जेल में तभी जा कानून नहीं बन पाएगे अच्छा कानून तब बनेगा जब अच्छे लोग संसत में जाएंगे और अच्छे लोग संसत में तब जाएंगे जब बुरे लोग तिहाड में जाएंगे जब तक बुरे लोग बाहर बैठे हुए हैं यह अच्छे लोग को संसत पहुंचने नही अगर बनना है तो ठीक है फिर भी पीन जुट बोलते हो नहीं बनना तब तो तो जह सही बात बोलो तब तो कम सब्हेने कर weed southern if कि अब कर निहाल गणके भी भारत था तो दुरियो धन निहाल के के भी भारत था, मालदी भी भारत था, हर जगन से हिंदू खतम हो चुके हैं, भारत के नौ राजियों से हिंदू खतम हो चुके हैं, 800 जिलों में से 200 जिलों में खतम हो चुके हैं, 6000 तहसील में से 1500 तहसीलों में खतम हो चुके हैं, अभी भी अगर मांसिक खतना जारी रहा, अभी भी दल नहीं छोड़ी अभी भी पार्टियों के गुलामी नहीं छोड़ी अभी पाकhanडियों को exposed नहीं किया और अभी भी कठोर कानून की माँग नहीं किया तो जैसे आज बंगला देश में पिता के सामने बेटी का बलादकार हो रहा है पती के सामने पत्नी का एकी तरीका है अधर्म का नास करने के लिए कठोर कानून बनाए जाए